नेक्स्ट है हमारे पास topic derivative of exponential function. इसके भी 4 फार्मूलाज हैं हमारे पास। डेरिवेटिव ऑफ exponential function अगर हम लें तो वो फंक्शन एज it is आता है, then जो आपके पास x होगा उसका डेरिवेटिव लेंगे तो वो 1 ही आएगा, इसलिए हम जैसे उसको लिख रहे हैं ई एक्स। इस तरह अगर आप derivative of constant variable power हो तो उसको आप कैसे लिखेंगे, a x into log a। अगर आपके पास डेरिवेटिव ऑफ कांस्टेंट और उसकी पावर कोई फंक्शन हो सिंपल x की बजाय, तो उसका फार्मूला क्या होगा, a raise to power f of x as it is आ जाएगा, then log of a और then function का डेरिवेटिव। इसी तरह अगर आपके पास यहाँ पे e आए, e raise to power f of x, तो क्या होगा उसका derivative e f of x, then function का डेरिवेटिव। ये 4 टाइप्स के आपके पास फार्मूलाज हैं एक्सपोनेंशियल के। इनको यूज़ करते हुए आप derivative of exponential functions find out करेंगे। बेसिकली एक्सपोनेंशियल होता है कि अगर आपके पास कोई भी कांस्टेंट हो या कोई भी आपके पास ऐसा नंबर हो जिसकी कोई पावर कोई ना कोई हो, तो उन functions को आप क्या कहते हैं, एक्सपोनेंशियल फंक्शन, मीन जो पावर फॉर्म में आपके पास हो। अब आपके पास अगर फर्स्ट एग्जांपल है y is equal to pi raise to power 1 by, अब देखें पाई क्या है, एक कांस्टेंट है और 1 बाई एक्स क्या है इसका वेरिएबल, तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे जब विद रिस्पेक्ट टू x, तो ये आ जाएगा d y by d x, then d by d x और pi into 1 by x, pi की पावर। Then आप क्या करेंगे, फार्मूला कौन सा था इसका फार्मूला, अब देखेंगे कांस्टेंट और कांस्टेंट की पावर जो है वो वेरिएबल है, तो क्या करेंगे फंक्शन जो है एज it is लिखेंगे pi 1 by x, then log किसका कांस्टेंट है जो आपके पास क्या है pi, log then minus 1 by x का डेरिवेटिव आ जाएगा d by d x into 1 by x। Then ये चीज़ एज it is आ जाएगी आपके पास। आगे इस पर या क्या आपने अप्लाई कर देना है कोफिशिएंट रूल, ये माइनस एज it is और इस पर 1 बाई एक्स का कोफिशिएंट रूल अप्लाई किया तो उसका फार्मूला क्या हो जाएगा आपके पास एक्स स्क्वायर, then नीचे वाला derivative as it is numerator और denominator, sorry denominator as it is, numerator क्या है 1, 1 की डेरिवेटिव क्या आएगा 0 minus 1 into d x by d x। Then आपका ये सारी क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा, minus d x by d x भी 1 हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा माइनस 1 बाई एक्स के। सो ये माइनस और ये माइनस आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो प्लस हो जाएंगे, तो क्या आ जाएगा प्लस 1 बाई एक्स स्क्वायर। यहाँ पे करेक्शन कर लें, प्लस 1 बाई एक्स स्क्वायर। Then ये चीज़ आपके पास सिंप्लीफाई इसको करने के बाद आपने ये चीज़ लिख लेनी है।
नेक्स्ट एग्जांपल है हमारे पास y is equal to e raise to power minus x cube। अब यहाँ पे हमारे पास एक्सपोनेंशियल आ गया, मीन e आ गया है और e की पावर हमारे पास x cube आ गया। इसको क्या करेंगे, differentiate with respect to x, तो क्या आ जाएगा dy by dx is equal to d by dx, और जो आपके पास एक्सपोनेंशियल क्या है e raise to power minus x cube। Next आपके पास क्या आएगा, फार्मूला जो हमने इसका डिस्कस किया था कि हमारे पास अगर e और e की पावर में कोई फंक्शन आ जाए x की बजाय, तो क्या करेंगे, e raise to power f of x as it is आएगा, then उस फंक्शन का डेरिवेटिव लेंगे, ठीक है। तो आपके पास e raise to power minus x cube as it is आ गया, then derivative of जो पावर थी वो उसका डेरिवेटिव लेना माइनस एक्स क्यूब, तो minus as it is x cube क्या, इस पर हम पावर रूल अप्लाई करेंगे, 3x square आ जाएगा। Then function क्या है x d x by d x, लिखना चाहें तो लिख लें, वरना आप डायरेक्ट भी d x by d x करके 1 लिख सकते हैं, ठीक है। ई माइनस एक्स क्यूब और माइनस 3x square और d x by d x इसके इक्वल होता है 1 के, कट कैंसिल आउट हो गया और पीछे क्या रह गया आपके पास minus 3x square e raise to power minus x cube। इसी तरह ही अगर आपके पास इस तरह की एग्जांपल है y is equal to 4 3x square, अब 4 देखिए इसमें कांस्टेंट है और कांस्टेंट की पावर आ गई है, तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे रिस्पेक्ट टू x दोनों साइड पे। तो जब with respect to x differentiate करेंगे, ये मैंने डायरेक्ट स्टेप लिख दिया, तो क्या था उसका फार्मूला 4x, यानी कि ये वाला फंक्शन एज it is पहले आ जाएगा, फिर लॉग ऑफ कांस्टेंट है उसका log, then derivative of function क्या 3x square, इस पे पावर रूल अप्लाई हो जाएगा, 3x square 2x हो जाएगा, 3 2 ज़ा 6 हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि डेरिवेटिव ऑफ 3x square क्या आएगा 3.2 और x L, क्योंकि 2 में से -1 सेपरेट किया, आंसर क्या आएगा 1 ही आएगा, सो इसको एज it is लिखेंगे, then d x by d x वो 1 आएगा, 3 2 ज़ा 6, तो ये चीज़ आपके पास आ गई। Then इसको सिंपल लिखा है, 6x पहले लिख लिया, 4x cube और log 4, जस्ट फार्मूले आने चाहिए, फार्मूलों पे ये सारे क्वेश्चन जो हैं लाई करते हैं। इसी तरह ही अगर आपके पास फॉर्म में आ जाए क्वेश्चन कोई 4x dot 3 2 3 raise to power 2 है, इस पर क्या अप्लाई करेंगे, जब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, दोनों को डिफ्रेंशिएट किया, क्या लगा इस पर प्रोडक्ट रूल, फर्स्ट फंक्शन ये है, सेकंड ये है, फर्स्ट it is second का डेरिवेटिव, then product rule में सेंटर में प्लस साइन लगता है, प्लस आ गया, then second function क्या था 3 raise to power 2x, वो as it is first derivative ले लिया, ठीक है, 4 raise to power x as it is, 3 raise to power 2x है तो ये क्या आएगा 3 raise to power 2x log of 3, then derivative of function क्या है 2x, तो उसका डेरिवेटिव।
plus 3 raise to power 2x और 4x है, इसको क्या लिखना है 4 log 4, then function क्या आपके पास कांस्टेंट की पावर x है ना, तो यहाँ पे dx by dx आ जाएगा। सो dx by dx 4 हो जाएगा और ये एज it is और ये भी एज it is ही रहेगी। और यहाँ पे 2 का जब डेरिवेटिव लेंगे तो वो क्या आएगा, 2 आ जाएगा और x का डेरिवेटिव 1 हो जाएगा, तो ये 2 लिख लिया। Then इधर 3 raise to power 2x and 4x common है और इसमें भी है, तो वो कॉमन ले लेंगे। ये ले लिया कॉमन, पीछे क्या रह गया 2 log 3 plus log 4। अब हमने log का जो है वो रूल पढ़ा था, अगर log के स्टार्ट में कोई नंबर हो तो वो क्या हो जाता है बाय log rule, वो यहाँ पे चला जाता है पावर में। सो उसको हम लिख सकते हैं log 3 square. सो इस चीज़ को मैंने लिख दिया log 3 square plus log 4। 3 का स्क्वायर क्या आएगा 9, सो ये log 9 plus log 4। अब 9th class में हमने पढ़ा था अगर आपके पास log a plus log b mean दो log multi add हो रहे हो तो उसको आप लिख सकते हैं log a dot b, mean आपस में वो मल्टीप्लाई होंगे। तो ये एडिशन है, तो इसको मैं लिख सकती हूँ log 4 dot 9, 4 9 को मल्टीप्लाई किया तो क्या आ जाएगा 9 4 द 36।